नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है SK technology 30 चैनल में। चलिए दोस्तों, आज का वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों, आज के वीडियो में हम बात करेंगे दीनदयाल उपाध्याय गोरखपुर विश्वविद्यालय का एडमिशन फॉर्म शुरू हो गया। ऐसे में आप भी डीडीयू में एडमिशन लेना चाहते हैं तो आपके लिए अच्छी न्यूज है। यहाँ पर इसका ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म शुरू हो गया है। तो इस वीडियो में कंप्लीट प्रोसेस बात करेंगे कैसे आपको इसका ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म घर बैठे एडमिशन का फॉर्म घर बैठे आपको मोबाइल से कैसे फिलअप करना है, स्टेप बाय स्टेप बात करने वाले इस वीडियो में। तो चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं। डीडीयू का ऑनलाइन अब एडमिशन फॉर्म फिलअप करने के लिए आपको सबसे पहले डीडीयू के Official Website पर आ जाना है। इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप डायरेक्ट इस पेज पर आ सकते हैं। देख सकते हैं आपके सामने इस प्रकार का पेज ओपन हो जाएगा। दीनदयाल उपाध्याय गोरखपुर यूनिवर्सिटी का यह ऑफिशियल पेज है। यहाँ पर आपको सिंपली नीचे आना है और अपने मोबाइल को आप देख सकते हैं यहाँ पर डेस्कटॉप मोड ऑन कर लीजिए, तब अच्छे से यहाँ पर दिखेगा। तो डेस्कटॉप मोड ऑन करने के बाद यहाँ पर नीचे आएंगे और आपको यहाँ पर एक सेक्शन मिलेगा एडमिशन का। देख सकते हैं एडमिशन का, तो सिंपली आपको इसी पे क्लिक कर लेना है। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे आपके सामने एक न्यू पेज ओपन हो जाएगा। यहाँ पर एडमिशन से जुड़ी जानकारी आपको मिलेगी। देख सकते हैं यहाँ पर एडमिशन का पेज ओपन हो चुका है। एडमिशन 2020-21 के लिए यहाँ पर नीचे आएंगे तो आपको सारी इंफॉर्मेशन मिल जाएगी। देख सकते हैं यहाँ पर सभी कोर्सेज के नाम है, किस कोर्स में आप एडमिशन लेना चाहते हैं। साथ में यहाँ से इसका बुकलेट भी डाउनलोड करके आप कंप्लीट रीड कर सकते हैं। तो चलिए यहाँ पर देख सकते हैं पहला जो ऑप्शन है यहाँ पर अंडर ग्रेजुएट, मतलब ग्रेजुएट के लिए कोई भी कोर्स आप ग्रेजुएशन करना चाहते हैं तो यहाँ पर पहले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। साथ में पोस्ट ग्रेजुएशन का यहाँ पर नीचे है और बाकी डिटेल देख सकते हैं। तो चलिए यहाँ पर मैं ग्रेजुएशन के लिए बात करने वाला हूं, तो सिंपली आपको इस पर क्लिक कर लेना है। जैसे ही क्लिक करेंगे आपके सामने एक न्यू पेज ओपन हो जाएगा कुछ इस प्रकार का। तो देख सकते हैं इस प्रकार का पेज ओपन हो जाएगा। यहाँ पर नीचे आएंगे तो आपको इससे रिलेटेड इंफॉर्मेशन मिल जाएगी। यहाँ पर लास्ट डेट की बात कर लेते हैं तो लास्ट डेट जो इसका 30 जून 2020 रखा गया, तो 30 जून 2020 के पहले ही आपको अप्लाई कर लेना है। यहाँ से भी आप चाहें तो इसका बुकलेट डाउनलोड कर सकते हैं। साथ में यहाँ पर इंपॉर्टेंट इंस्ट्रक्शन आपको मिल जाएगा, इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन मिल जाएगी। और यहाँ पर देख सकते हैं आपको चार स्टेप बताया गया है टोटल एप्लीकेशन फॉर्म fillup करने का। सबसे पहला है कि आपको रजिस्ट्रेशन करना है, इसके बाद यहाँ पर पेमेंट करना है और इसके बाद यहाँ पर फॉर्म फिलअप करना है और साथ में लास्ट स्टेप है प्रिंट आउट का। तो चलिए एक एक स्टेप बात करेंगे। तो सबसे पहले रजिस्ट्रेशन करने के लिए आपको सिंपली फील रजिस्ट्रेशन डिटेल पर क्लिक कर लेना है। जैसे ही क्लिक करेंगे आपके सामने इस प्रकार रजिस्ट्रेशन का पेज ओपन हो जाएगा। चलिए देख लेते हैं आपको रजिस्ट्रेशन कैसे करना है। चलिए दोस्तों देख सकते हैं यहाँ पर रजिस्ट्रेशन का पेज ओपन हो गया है। चलिए अब देख लेते हैं रजिस्ट्रेशन आपको कैसे करना है। लेकिन रजिस्ट्रेशन करने के पहले यहाँ पर नोटिस आपको दिखाया जाए, कुछ इंस्ट्रक्शन है कि आपको ध्यान देना है। यहाँ पर जो भी आप डिटेल देंगे उसे आप चेंजेस नहीं कर सकते, बाद में संभव नहीं होगा परिवर्तन करना है। साथ में यहाँ पर जो आपका एज है यहाँ पर बताया गया बीएससी नर्सिंग के लिए यहाँ पर अलग से एज लिमिट बताया गया इकतीस दिसंबर दो को आपकी मिनिमम एज सत्रह वर्ष होनी चाहिए। चलिए यहाँ पर देख लेते हैं, आपको सबसे पहले आएंगे तो यहाँ पर कोर्स टाइप आपको सेलेक्ट कर लेना है। तो इस पर क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पर एक ही ऑप्शन मिलेगा, देख सकते हैं अंडर ग्रेजुएट ug का, तो सिंपली आपको इस पर क्लिक कर लेना है। इसके बाद आपको अपना सर्टिफिकेट, हाई स्कूल के सर्टिफिकेट के अकॉर्डिंग आपको अपना नेम इंटर कर लेना है, साथ में यहाँ पर फादर्स नेम इंटर कर लेना है और यहाँ पर आपको डेट ऑफ बर्थ सेलेक्ट कर लेना है कैलेंडर से। इसके बाद जेंडर सेलेक्ट कर लीजिए, मेल या फीमेल जो भी है। इसके बाद दोस्तों अगर आप यहाँ पर वार्ड एम्प्लॉय से रिलेटेड हैं तो यहाँ पर यस करेंगे, नहीं तो सिंपली आपको नो कर देना है। डोमिसाइल आपका कहाँ, यूपी के रहने वाले तो यूपी पे, अदर पे है तो अदर पे क्लिक करेंगे। साथ में यहाँ पर आपका स्ट्रीम क्या है, जो है ट्वेल्थ में जो है कौन से सब्जेक्ट, मतलब किस स्ट्रीम से आपने पढ़ाई की, आर्ट से, साइंस से, साइंस मैथ से या साइंस बायो से, कॉमर्स से, जो भी आप सेलेक्ट कर लीजिए। चलिए मैं यहाँ पर आर्ट सेलेक्ट कर लेता हूँ। इसके बाद दोस्तों यहाँ पर नीचे आएंगे, आपको यहाँ पर दोस्तों यहाँ पर मैं, मैं साइंस सेलेक्ट कर लेता हूँ, साइंस मैथ्स से मैं अप्लाई करना चाहता हूँ। चलिए यहाँ पर नीचे आएंगे, आपका यहाँ पर टेन प्लस टू का स्टेटस हो रहा है कि आप टेन प्लस टू मतलब बारहवीं में क्या है, अपीयरिंग कैंडिडेट है या पास है। तो अभी यूपी बोर्ड से हैं तो यूपी बोर्ड का भी रिजल्ट नहीं आया, तो सिंपली आप यहाँ पर अपीयरिंग सेलेक्ट करेंगे। इसके बाद यहाँ पर कैटेगरी की बात करें तो कैटेगरी आपको सेलेक्ट कर लेना, इस पर क्लिक करेंगे, general OBC S C S T जो भी आपका कैटेगरी सेलेक्ट कर लेंगे। जैसे आप कैटेगरी सेलेक्ट करेंगे यहाँ पर आपको सब कैटेगरी सेलेक्ट करना है, जो भी आपकी जाति यहाँ पर सेलेक्ट कर लीजिए। चलिए इसके बाद नीचे आएंगे, आपको एक मोबाइल नंबर और एक ईमेल आईडी यहाँ पर दे देना है। साथ में यहाँ पर रजिस्टर का ऑप्शन मिला है तो सिंपली आपको रजिस्टर पे क्लिक कर देना है। तो चलिए इतना डिटेल इंटर कर लिया, रजिस्टर पर जैसे क्लिक करेंगे आपसे एक बार फिर कंफर्मेशन पूछा जाएगा, आपको यहाँ पर ओके पर क्लिक कर देना है। तो चलिए जैसे ही ओके पर क्लिक करेंगे देख सकते हैं आपका रजिस्ट्रेशन यहाँ पर सक्सेसफुली हो जाएगा। आपको यहाँ पर एक रजिस्ट्रेशन नंबर मिल जाएगा, देख सकते हैं इस प्रकार। चाहे तो आप इसको सेव करके स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, नहीं तो सारा डिटेल आपके मोबाइल पर भी भेज दिया जाएगा। आप देख सकते हैं यहाँ पर नीचे आपको कोर्सेज दिख रहे हैं, कौन से कोर्स के लिए आप अप्लाई कर सकते हैं। अब सिंपली इसके बाद नीचे आना है, यहाँ पर देख सकते हैं इतने सारे कोर्सेज के लिए आप अप्लाई कर सकते हैं। साथ में यहाँ पर नीचे आएंगे, फॉर्म फिल का ऑप्शन मिला है, फिल फॉर्म का, इस पर क्लिक कर सकते हैं। जैसे ही क्लिक करेंगे आपके सामने इस प्रकार का पेज ओपन हो जाएगा। यहाँ पर आपका रजिस्ट्रेशन कंप्लीट हो चुका है। अब सेकेंड स्टेप है यहाँ पर फीस पेमेंट का। चलिए फीस पेमेंट की बात कर लेते हैं। तो यहाँ पर जनरल और ओबीसी के लिए यहाँ पर छह सौ रुपये का फीस पेमेंट है जो एक कोर्स के लिए। तो यहाँ पर जो भी कोर्स आप अप्लाई करना चाहते हो उसके सामने यहाँ पर पे का ऑप्शन है, पे पर क्लिक कर सकते हैं। जैसे यहाँ पर अगर आप बीएससी मैथ के लिए अप्लाई करेंगे तो बीएससी मैथ के सामने यहाँ पर पे पर क्लिक करेंगे। बीए के लिए अप्लाई करेंगे तो यहाँ पर बीए के सामने पे पर क्लिक करेंगे। तो चलिए सिंपली अगर बीए के लिए आपको अप्लाई करना है तो यहाँ पर पे पर क्लिक करना है। जैसे आप पे पर क्लिक करेंगे यहाँ पर are you sure का ऑप्शन आएगा, तो यहाँ पर आपको ओके कर लेना है। यहाँ पर सेकेंड स्टेप ही डायरेक्ट पेमेंट का है। इसके बाद आपका थर्ड और फोर्थ स्टेप बचा है। तो चलिए पेमेंट का अब वेबसाइट आपके सामने ओपन हो जाएगा, पेज ओपन हो जाएगा, देख सकते हैं इस प्रकार का। अब आपको पेमेंट करना है। पेमेंट करने के लिए सिंपली क्या करना है, यहाँ पर आपको कार्ड नंबर इंटर कर लेना है। जो भी आपका डेबिट कार्ड हो या क्रेडिट कार्ड है आपके पास, उसका कार्ड नंबर इंटर कर लेना है। साथ में यहाँ पर एक्सपायरी डेट का मंथ और ईयर इंटर कर लेना, सीवीवी कोड इंटर करेंगे, कार्ड होल्डर का नेम इंटर करेंगे, इतना डिटेल देंगे। नीचे आएंगे, आपको मेक पेमेंट का ऑप्शन मिला है, मेक पेमेंट पे क्लिक करेंगे, आपके रजिस्टर मोबाइल पर ओटीपी भेजा जाएगा। ओटीपी वेरीफाई करते ही आपका पेमेंट सक्सेसफुली हो जाएगा।
पेमेंट करने के बाद आपको फिर से इसी पेज पर आना है, फिर से लॉगिन करना है और आपके सामने ऐसा पेज आ जाएगा। यहाँ पर आप चाहें तो प्रिंट पर क्लिक करके अपना प्रिंट पेमेंट रिसिप्ट डाउनलोड कर सकते हैं। साथ में यहाँ पर इसके बाद थर्ड स्टेप है आपका जो कि फॉर्म फिलअप करना है, इस पर क्लिक करेंगे और फॉर्म फिलअप करेंगे और यहाँ पर लास्ट स्टेप है व्यू प्रिंट का। तो दोस्तों अभी बता दूं, मैं अभी फीस पेमेंट नहीं कर पा रहा हूँ क्योंकि मेरे पास कोई भी एप्लीकेशन अभी एप्लीकेंट नहीं अवेलेबल है जिसका फॉर्म फिलअप करना है। तो जल्द ही मैं कोशिश करूंगा कि इसका नेक्स्ट पार्ट अपलोड कर दूं वीडियो, जिसमें आपको फीस पेमेंट के बाद का प्रोसेस बता सकूं। दोस्तों इससे बता दूं, अगर आपको किसी को फॉर्म फिलअप करने में प्रॉब्लम हो रही है मोबाइल से और वो मुझसे फॉर्म फिलअप करवाना चाहते हैं तो यहाँ पर मेरे कॉन्टैक्ट नंबर पर मुझसे संपर्क कर सकते हैं, व्हाट्सएप कर सकते हैं, उनका फॉर्म फिलअप मेरे द्वारा यहाँ पर कर दिया जाएगा। दोस्तों जो भी पेमेंट होगा उनको देना पड़ेगा, साथ में उनको पचास रुपये का एक्स्ट्रा पेमेंट करना होगा जो कि यहाँ पर फीस लिया जाएगा। तो दोस्तों अगर आपको जरूरत है तो आप मुझसे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं और नहीं तो आप अपने से फॉर्म फिलअप कर सकते हैं। कोई प्रॉब्लम हो रही तो आप मुझे कमेंट कर सकते हैं। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक और शेयर कर दीजिए और अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लीजिए। इसके अलावा कोई भी प्रॉब्लम हो रही तो आप मुझे कमेंट कर सकते हैं। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।